श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणी अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन। समय लगाना पड़े, कष्ट सहना पड़े तो भी अवश्य सत्संग करना चाहिए। मंगल मूर्ति सदगुरु मिलवै सर्वाधार, मंगलमय मंगल करना विनवों बारंबार। प्यारे लोगों, हम सब लोग इस हॉल में बैठे हुए हैं। हम लोग इस हॉल में क्यों आते हैं? यह सत्संग हॉल है। यहाँ सत्संग करने के लिए आते हैं। सत्संग करते हुए कष्ट भी हो तो उसको सहना धर्मानुकूल और नीति के अनुकूल है। शांति हो, शांति की प्राप्ति हो। शांति की प्राप्ति ऊपर के पोशाक से या संसार के ऐश्वर्य से नहीं होती है। यह हम अपनी लंबी आयु में देखते आए हैं। क्या पढ़ने के समय में, क्या सत्संग के समय में। सुना जाता है, देखा नहीं है, योगी लोग ऐसे थे कि गर्मी में वे अपने को शीतल रखते थे और शीत में, ठंड में अपने को गर्म रखते थे। यह योग शक्ति में होना असंभव नहीं है। सर्वसाधारण लोग इस प्रकार के योग में प्रवृत्त नहीं हो सकते और न अभ्यास कर सकते हैं। हम लोगों ने ज्ञान, योग और भक्ति इन तीन का अवलंब किया है। इसको घर में रहने वाले गृहस्थ और बाहर में रहने वाले साधु भी अवश्य कर सकते हैं। समय लगाना पड़े, कष्ट सहना पड़े तो भी अवश्य सत्संग करना चाहिए। सत्संग अकेले में भी हो सकता है। अकेले बैठे बैठे ईश्वर का भजन करो या गुणगान करो तो भी सत्संग होगा, क्योंकि ईश्वर की चर्चा है। उनके गुणगान में मन लगाया, यह सत्संग हुआ। कबीर साहब कहते हैं, अवधु भूले को घर लावे, सो जन हमको भावे। घर में जोग भोग घर ही में, घर तजी वन नहीं जावे। वन के गए कल्पना उपजय, तब धो कहाँ समावे। घर में जुक्ति मुक्ति घर ही में, जो गुरु अलख लखावे। सहज शून्य में रहे समाना, सहज समाधि लगावे। उन मुनि रहे ब्रह्म को चिन्ह, परम तत्व को ध्यावे। सुरत निरत सो मेला करिके, अनहद नाद बजावे। घर में बसत वस्तु भी घर है, घर ही वस्तु मिलावे। कहे कबीर सुनो हो अवधु, ज्यों का त्यों ठहरावे।
इस बात को हम मानते हैं क्योंकि कबीर साहब ठीक ऐसे ही थे। असल में वे किस घराने के पुत्र थे कोई जानते नहीं है, कोई कुछ कोई कुछ कहते हैं। लेकिन इतना अवश्य है कि जहां ताना बीना होता था उस जुलाहे के घर में पाले पोसे गए और वहीं वे ताना बीना सीख कर जीविका किए। आज भी काशी जी में कबीर चौड़ा एक मोहल्ला है। जीवन भर कबीर साहब ताना बीना करते रहे। ज्यादा लाभ के लिए लालच नहीं करते थे। ज्यादा लाभ के लिए काम भी अधिक करना पड़ेगा और शांति भी नहीं मिलेगी, इसलिए वे कम काम करते थे और संतुष्ट रहते थे। गुरु नानक देव भी वैसे ही थे। दोनों में अंतर यह है कि गुरु नानक देव तो नहीं, लेकिन उनके तीन पीढ़ियों के बाद गुरु लोगों ने राजनीति में हाथ मटाया और कबीर साहब राजनीति में नहीं गए। जो गुरु लोग राजनीति में लगे उनको सहना भी बहुत पड़ा। गुरु ग्रंथ साहब बहुत बड़ा ग्रंथ उन लोगों का है। कबीर साहब, गुरु नानक देव जी, दादू दयाल जी संसार के कामों को करते हुए संत कहलाए। इसलिए हमने इनको संतों की गिनती में रखा और पाठ करते हैं, सब संतन की बड़ी बलिहारी। दादू दयाल जी, पलटू साहब, जगजीवन साहब, शिव नारायण स्वामी आदि संतों ने जो ज्ञान कहा उनको हम लोग पढ़ते हैं। उनमें है कि काम करो नाम लो। नाम शब्द को कहते हैं। परमात्मा के भी नाम होते हैं। उनके वर्णात्मक और ध्वन्यात्मक दोनों नामों में श्रद्धा रखो। दोनों का अभ्यास करते करते काम खत्म होता है। वर्णात्मक नाम बहिर्वृत्ति और ध्वन्यात्मक नाम आंतरिक वृत्ति में होता है। जब तक कोई आंतरिक वृत्ति में नहीं घुसे, नादानुसंधान जब तक नहीं करे, ईश्वर भक्ति पूरी नहीं होगी। जब तक ईश्वर की भक्ति पूरी नहीं होगी, आवागमन का चक्र नहीं छूटेगा। आवागमन नहीं होता है ऐसी बात नहीं, क्योंकि एक पिता के दो पुत्र होते हैं, दोनों के ख्याल दो तरह के क्यों होते हैं? इसका उत्तर बिना आवागमन के माने, पूर्व जन्म को माने नहीं होता। ईश्वर की भक्ति करके आवागमन का चक्र छुड़ावें। एक तो सत्संग करें, बाहर में संतों के वचन को सुने और अंतर में अंतर्नाद सुने। इसके लिए कोई सिखा सिखलाने वाले की आवश्यकता होती है। सीखने और सिखलाने वाले दोनों की आवश्यकता है। सबका हृदय जैसे शांति चाहता है, यह स्वाभाविक है। वैसे ही सीखने और सिखाने वाले का होना स्वाभाविक है। इसलिए गुरु के वचन के अनुकूल ध्यान करो और कोई खाने देंगे तो खाएंगे, ऐसा ख्याल मत करो। स्वयं अपना कुछ रोजगार करके खाओ।
गुरु नानक देव कुछ दिन एक नवाब के अन्न के भंडार में काम करते थे और लोगों को तोल तोल कर अन्न दिया करते थे। पीछे घूम घूम कर उन्होंने ज्ञान का प्रचार किया। उन्होंने तो राजनीति में मन नहीं लगाया, लेकिन उनके अनुयायियों ने राजनीति में मन लगाया और उस समय जो पंजाब मुसलमानों के हाथ में था, उसको छुड़ाया। उनके एक राजा भी हुए, जिनका नाम महाराज रंजीत सिंह था। जो हुआ हुआ। अब हम लोग ध्यान करें प्रातः काल में, दिन में स्नान के बाद और संध्या समय। हम तारीफ़ करते हैं कि मोहम्मद साहब ने पंचभक्ति नमाज़ सिखाया। और वे लोग करें या नहीं, वे लोग जाने। हमारे यहाँ कहा कि हमेशा करो। कम से कम त्रैकाल संध्या अवश्य करो। बाकी बचे हुए समय में अपने बाल बच्चों के पालन के लिए कोई रोज़गार अवश्य कीजिए। माई लोगों को भी इसका ख्याल रखना चाहिए। बाल बच्चों का पालन करना चाहिए। क्या स्त्री, क्या पुरुष, सबको अपने धर्म में मज़बूत रहना चाहिए। जो नहीं जानते हैं, वे राम राम व कृष्ण कृष्ण व रब रब आदि कहते हैं। उनको मुखस्थ भी कहते हैं, उपांशु भी कहते हैं, फिर मानस भी कहते हैं। जो मोह मोह से जपा जाए, उसे वाचिक जप कहते हैं। जिसे केवल अपने कान सुने, दूसरे नहीं, उसे उपांशु जप कहते हैं। जो केवल मन ही मन जपा जाए, जिसमें होठ और जीभ नहीं चले, उसे मानस जप कहते हैं। इसके बाद ताकीद है नादानुसंधान की। नादानुसंधान का गोड़ा या स्थान बिंदु है। बिंदु में तह नाद बोले, रैन दिवस सुहावणन, पलटू साहब। इसी तरह जीवन भर करके अपने को आवागमन के चक्र से बचाओ। जितना हो सकेगा, बाकी बचेगा जो दूसरे जन्म में होगा। कितने लोग कहते हैं कि सब कोई मोक्ष पाले तो फिर संसार कैसे रहेगा? इसकी चिंता तुमको क्यों? इसकी चिंता तो परमात्मा को होनी चाहिए, जिसने संसार बनाया है। परमात्मा सर्वशक्तिमान है। संसार समाप्त हो जाने पर फिर वे बना लेंगे। एक बार नहीं, अनेक बार बना सकते हैं। और जो उनके भक्त हैं, संत हैं, संत भगवंत अंतर निरंतर नहीं की मपी मति विमल कह दास तुलसी। जो पूरा भक्त होता है, वह भी वैसा ही हो जाता है। जो इसका साधन करता है, बहुत जन्मों तक करता है, तब आवागमन से छूट जाता है। कोई कहे इस जन्म में भक्ति करें और उस जन्म में खाने पीने को न मिले, तब क्या हाल हो? ऐसी बात नहीं। उसके अंदर में जो प्रेम है, वह उत्तम से उत्तम होता जाएगा। खाने पीने की कसर नहीं रहेगी और न किसी चीज की कसर रहेगी, चोरी की, बेमानी की, व्यभिचार की, नशा और हिंसा की। यह मिट जाए वही ठीक है, तभी भला है। मैंने अपने जीवन में देखा है कि डॉक्टर मिलना चाहिए तो अच्छे डॉक्टर मिल गए, औषधि अच्छी चाहिए, मकान भी अच्छा चाहिए तो सो भी मिला है। थोड़ा दुख भी होना चाहिए तो वह भी मिलते रहते हैं और छूटते रहते हैं। परम पूज्य गुरुदेव का यह प्रवचन दिनांक 22/6/1976 ईस्वी को महर्षि मेँहीँ आश्रम कुप्पाघाट भागलपुर में साप्ताहिक सत्संग के अवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।